क्यों Andhra Pradesh के डिप्टी सीएम को बनानी पड़ी हिंदू ब्रिगेड? क्यों आंध्र के डिप्टी सीएम ने कहा हर सरकार को योगी सरकार बनना पड़ेगा? क्या आंध्र के डिप्टी सीएम ने उस चुनौती को पहले ही देख लिया है जो जल्द हिंदुओं के सामने आने वाली है? दोस्तों, इस समय पूरे विश्व का जो माहौल है उसमें सबसे ज्यादा अगर कोई असुरक्षित है तो वो है सनातनी हिंदू। पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, कनाडा जैसे देशों में तो हिंदुओं पर रोज बर्बर अत्याचार हो ही रहे हैं। भारत और नेपाल जैसे हिंदू बहुसंख्यक देशों में भी हिंदुओं से लड़ने झगड़ने, उन्हें बदनाम करने और धर्म परिवर्तन के जरिए उन्हें अल्पसंख्यक बनाने की मुहिम चलाई जा रही है, जिसमें मुस्लिम और ईसाई धार्मिक संस्थाओं के साथ-साथ वोट बैंक के लिए कुछ पॉलिटिकल पार्टियां और वामपंथी दल भी प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से शामिल हैं। ये बात सनातन हिंदू धर्म में गहरी आस्था रखने वालों का दिल चीर दे रही है और उनके अंदर आक्रोश भर रही है। इसी आक्रोश ने Andhra Pradesh के उप मुख्यमंत्री Pawan kalyan को सनातन हिंदू धर्म और उसे मानने वालों की रक्षा करने के लिए कई कठोर ऐलान करने के लिए मजबूर कर दिया। इन ऐलानों में से एक ऐलान सोशल मीडिया के लिए भी है। उनकी इन कठोर घोषणाओं के प्रभाव आने वाले समय में काफी व्यापक होने वाले हैं। वीडियो में बताएंगे कि क्या हैं ये घोषणाएं और क्या होंगे इनके परिणाम। बस आप देखते रहिए the Karma. दोस्तों, Andhra Pradesh के Deputy CM pawan kalyan ने Andhra Pradesh और तेलंगाना में सनातन हिंदू धर्म की रक्षा के लिए एक हिंदू ब्रिगेड की स्थापना की है, जिसका नाम उन्होंने Narasimha-Varahi ब्रिगेड रखा है। ये उनकी राजनीतिक पार्टी जनसेना के अंतर्गत ही उसकी एक विंग या शाखा है। Narasimha-Varahi विंग का ऐलान करते हुए pawan kalyan ने कहा कि मैं सभी धर्मों का सम्मान करता हूं, लेकिन मैं अपनी आस्था को लेकर अड़िग हूं। जो लोग सोशल मीडिया पर सनातन धर्म की आलोचना करते हैं या इसके बारे में असम्मानजनक बातें करते हैं, उन्हें इसके परिणाम भुगतने होंगे। इसलिए मैं सनातन धर्म की रक्षा के लिए अपनी पार्टी के भीतर Narasimha-Varahi ब्रिगेड नाम से एक समर्पित विंग की स्थापना कर रहा हूं। ब्रिगेड की स्थापना के बाद उन्होंने कहा कि सनातन धर्म की रक्षा और उसकी मान्यताओं को होने वाले नुकसान को रोकने के लिए एक मजबूत राष्ट्रीय कानून की जरूरत है। इसके अलावा राष्ट्रीय और राज्य स्तर पर सनातन धर्म संरक्षण बोर्ड की स्थापना होनी चाहिए, जिसकी गतिविधियों के लिए एक डेडिकेटेड फंड उपलब्ध कराया जाए। Pawan kalyan ने मंदिर के प्रसाद और प्रसाद में इस्तेमाल की जाने वाली सामग्री की शुद्धता सुनिश्चित करने के लिए सनातन धर्म प्रमाणन या सर्टिफिकेशन को भी जरूरी बताया। Pawan kalyan ने वैश्विक स्तर पर हिंदुओं के उत्पीड़न का मुद्दा भी उठाया। सोशल मीडिया पर किए गए पोस्ट में उन्होंने कहा कि हिंदू वैश्विक अल्पसंख्यक हैं, ऐसे में उन पर बहुत कम ध्यान दिया जाता है। कनाडा में एक हिंदू मंदिर और हिंदू श्रद्धालुओं पर हुआ हमला दिल पर प्रहार है। इससे पीड़ा और चिंता दोनों पैदा होती हैं। उन्होंने कहा कि ये एक छुटपुट घटना नहीं है। कई देशों में हिंदुओं के खिलाफ हिंसा और घृणा की घटनाएं जारी हैं। उसके बावजूद वैश्विक नेताओं, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों और तथाकथित शांतिप्रिय गैर सरकारी संगठनों की चुप्पी डराने वाली है। उन्होंने कहा कि ये केवल करुणा की अपील नहीं है, बल्कि एक्शन का आह्वान है, जिसे विश्व को स्वीकार करना चाहिए और हिंदुओं की पीड़ा को उसी तेजी और कमिटमेंट के साथ दूर करना चाहिए जिस तरह वो दूसरों के लिए करता है। दोस्तों, pawan kalyan यूपी के yogi adityanath सरकार का हवाला देकर खुद अपनी सरकार की गृहमंत्री अनीता पर भी भड़क गए, जो एनडीए सरकार में टीडीपी के कोटे से मंत्री बनी हैं। उन्होंने कहा कि राज्य की कानून व्यवस्था को उस तरह नहीं डील किया जा रहा है जैसे हमारी सरकार से लोगों की अपेक्षा है। pawan kalyan ने कहा कि Andhra Pradesh में शांति और सुरक्षा की स्थिति में काफी कमी आई है। कानून व्यवस्था को yogi adityanath के उत्तर प्रदेश में जिस तरह संभाला जाता है, उसी तरह से संभाला जाना चाहिए। उन्होंने दो टूक शब्दों में कहा कि अगर सुधार नहीं होता है तो यह जिम्मेदारी भी मुझे उठानी पड़ेगी। दोस्तों, सवाल है कि pawan kalyan को आखिर सनातन धर्म की रक्षा के लिए हिंदू ब्रिगेड क्यों बनानी पड़ी? तो कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है कि pawan kalyan ने निकट भविष्य में हिंदुओं के सामने आने वाली चुनौती को पहले ही देख लिया है। इन एक्सपर्ट्स का मानना है कि आने वाले वक्त में दुनिया के दूसरे देशों में ही नहीं बल्कि भारत में भी हिंदुओं पर हमले बढ़ेंगे। ऐसे समय में अगर सनातनी हिंदू संगठित रहा तो वो उनका मजबूती से मुकाबला कर पाएगा और सनातन धर्म को सुरक्षित रख पाएगा। दोस्तों, आपको बता दें कि सनातन Hindu Dharma की रक्षा के लिए Narasimha-Varahi ब्रिगेड बनाने वाले pawan kalyan भगवान नरसिंह और माता वाराही के परम भक्त हैं। भगवान नरसिंह भगवान विष्णु के उग्र रूप अवतार हैं, जो आधे मानव और आधे सिंह के रूप में प्रकट होते हैं, जिनका सिर और धड़ तो मानव का था, लेकिन चेहरा और पंजे सिंह की तरह थे। भगवान नरसिंह एक ऐसे देवता के रूप में पूजे जाते हैं जो विपत्ति के समय अपने भक्तों की रक्षा के लिए प्रकट हो जाते हैं। दूसरी तरफ माता वाराही मां दुर्गा का स्वरूप मानी जाती हैं। वाराही देवी भगवान विष्णु के वाराह अवतार की शक्ति मानी जाती हैं। वाराही देवी का स्वरूप बहुत ही उग्र माना जाता है। हालांकि देवी अपने भक्तों पर कृपा भी करती हैं। इनका मुख वराह की तरह ही है। आठ भुजाओं वाली देवी वाराही अपने हाथों में चक्र, गदा, हल, पाश, अंकुश, शंख आदि धारण करती हैं। कमल के आसन पर विराजमान होने वाली वाराही देवी के वाहनों में सिंह, घोड़े और सांप शामिल हैं। दक्षिण भारत में भगवान नरसिंह और माता वाराही की पूजा व्यापक रूप से की जाती है। इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए ही pawan kalyan ने सनातन धर्म की रक्षा के लिए जिस ब्रिगेड की स्थापना की है उसका नाम Narasimha-Varahi ब्रिगेड रखा है। दोस्तों, क्या सनातन धर्म की रक्षा के लिए अलर्ट होने का हाई टाइम आ चुका है? आप इस बारे में क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।